सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार। आज की वीडियो में हम बात करेंगे थनेला रोग यानी कि Mastitis बीमारी के बारे में। ये जो केस मुझे मिला है थनेला रोग का है और पशु मालिक ने बोला कि सर आप आइए, गाय कुछ खा नहीं रही है और बिल्कुल सुस्त है। तो हमेशा की तरह पशु में आप जब भी कहीं पर भी जाए तो टेम्परेचर अवश्य चेक करें। अगर आप टेम्परेचर चेक नहीं करेंगे तो आपको सही ट्रीटमेंट कैसे करना है पता नहीं चलेगा। तो जब हम मैंने इसका टेम्परेचर चेक किया तो लगभग 105 डिग्री फ़ारेनहाइट के आसपास मिला, जैसा कि आपने वीडियो में की शुरुआत में देखा। तो हाई टेम्परेचर में बहुत सारे लोग अलग-अलग अपना अंदाज़ लगाते हैं। कोई सोचते हैं कि कुछ वायरल इन्फेक्शन है, कोई सोचता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, कोई कुछ सोचता है। पर हमको डायग्नोसिस गाय का पूरा करना है और आप देखेंगे कि डायग्नोसिस जब आप गाय का अच्छे से करेंगे, आप आँखों को चेक करेंगे, कान को चेक करेंगे, पूरे शरीर को देखेंगे अच्छे से, तो हमने देखा कि इसके थन में एक तरफ सूजन आ रही है। वीडियो में आप आगे देखेंगे क्योंकि अभी ये ट्रीटमेंट का उस चीज़ को शूट नहीं कर पाए थे, तो आप इस चीज़ को आगे वीडियो में देखेंगे कि गाय के थन के किस हिस्से में सूजन है और सूजन की वजह से बैक्टीरियल इन्फेक्शन है और ये माइकोप्लाज्मोसिस Mastitis है। यानी कि इस Mastitis में क्या होता है कि फाइब्रोसिस की कंडीशन लगभग नहीं बनती है और जो है सूजन आने की वजह से पशु में जो एकदम से तेज़ फीवर आता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से और तेज़ बुखार की वजह से पशु का खाना पीना बंद हो जाता है और थन के एक हिस्से में सूजन आ जाती है। और इस Mastitis की एक खासियत और होती है कि ये जो थनेला होता है इसमें दूध का रंग जो है बिल्कुल क्लियर जो है दूध साफ आता है और थन में किसी प्रकार के छिचड़े या दूध का फटा हुआ दूध नहीं निकलता है। खाली ये दिक्कत होती है इसमें कि जहाँ पर भी माइकोप्लाज्मोसिस Mastitis यानी कि थनेला रोग की बीमारी होती है वहाँ पर उस थन में स्पेशली दूध थोड़ा कम पड़ जाता है, पर दूध की क्वालिटी ख़राब नहीं होती है। ये इसकी पहचान है। तो हमने देखा, पशु मालिक से पूछा कि ये दूध की क्या स्थिति है, तो बोले कि दूध बिल्कुल क्लियर निकल रहा है, कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। तो मैंने इसको इंजेक्शन लगाया, मार्बोफ्लॉक्सासिन इंजेक्शन। कितना लगाया इसको, पंद्रह एम एल लगाया इसको, सबकट लगाया है और साथ में इसको इंजेक्शन दिया निमोसलाइड पैरासीटामोल सूजन के लिए, साथ में इंजेक्शन लगाया सी पी एम दस एम एल। और ये आप जो इंजेक्शन देख रहे हैं ये इंजेक्शन जो है पायरोक्सिकेम पैरासीटामोल है और पायरोक्सिकेम भी है, जो क्या करता है कि एकदम से फीवर को डाउन कर देता है, क्योंकि फीवर बहुत ज़्यादा तेज़ है, गर्मी का समय है, पशु क्योंकि गाय हाँफ रही थी बैठे बैठे फीवर की वजह से, तो इसको डबल हमने इसको डोज दिया ताकि इसका फीवर एकदम से कंट्रोल में आ जाए। डोज इतना भी डबल नहीं देना है क्योंकि बहुत सारे लोग पूछेंगे कि सर आपने जब आप निमोसलाइड लगा चुके हैं तो फिर आपने ये क्यों लगाया।
निमोसलाइड एकदम फास्ट एक्टिंग वर्क काम कर लेगा अपना आधे आधे घंटे के अंदर अंदर, पर बाद में हमको बाद में बैकअप में और लॉन्ग चाहिए स्वेलिंग के लिए, क्योंकि हमको थन में से सूजन को भी ख़त्म करना है। हमेशा ध्यान रखें कि इस तरह के जो थनेला रोग होते हैं उसमें कभी भी एकदम से हायर एंटीबायोटिक का इस्तेमाल ना करें। ऐसा नहीं है कि आप सीधे ही एमसेप्ट पे आ जाए पहले ही दिन और आप सोचें कि मैं पहले दिन एमसेप्ट लगा दूं या फिर ऐसा इंजेक्शन लगा दूं जिससे गाय पूरी तरह से ठीक हो जाए, या फिर ऐसी स्थिति नहीं करना है हमको। जो ट्रीटमेंट है सही, अगर हम बीमारी को सही डायग्नोस करेंगे, सही पहचानेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमको कैसे इलाज करना है। साथ में वाइटामेच इंजेक्शन लगाया है इसको करीब करीब हमने पाँच एम एल, और वाइटामेच जो है विटामिन्स का इंजेक्शन है, विटामिन ए, ई और सेलेनियम होता है इसके अंदर, ताकि जो है विटामिन्स की डेफिशिएंसी की वजह से भी जो थनेला रोग होता है वो भी क्योर, इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है, जल्दी क्योर हो जाता है, जल्दी ठीक हो जाता है। हमने पशु मालिक को गोली लिखी है स्टीम मिल्क पीटीएम, इसको दो दो गोली सुबह शाम देने के लिए खिल बोला है। आप देख रहे हैं कि जैसे कि मैं वीडियो की शुरुआत में बोला था कि आपको डायग्नोस कैसे करना है। आप देखिए कि ये मैं पता कर रहा हूँ कि थन के एक हिस्से में जो है काफ़ी ज़्यादा सूजन है और इस सूजन की वजह से बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है और इन्फेक्शन की वजह से ही इसका तेज़ फीवर है, खाना पीना नहीं खा रही है। तो फिर से मैं इसका एक बार और टेम्परेचर चेक कर रहा हूँ, देख रहे हैं कि क्या स्थिति है, क्योंकि टेम्परेचर जो है लगभग वही बना हुआ है 105 के आसपास। तो ये है थनेला रोग ट्रीटमेंट करने का जो मैंने एक सिंपल साधारण तरीका बताया आपको। पशु मालिक को हमने सेराकाइंड प्लस गोली लिखी है, दो दो गोली सुबह शाम, इससे भी सूजन काफ़ी जल्दी ठीक हो जाएगी और गाय ठीक हो जाएगी। वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फेसबुक पर आप देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसके नेक्स्ट डे का मैं वीडियो ज़रूर पोस्ट करूंगा कि इसके बाद की।